नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का स्वागत अभिनंदन है टीटी फैमिली शिक्षकों के परिवार jaiswal Coaching Center पर, पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। दोस्तों आज हम सीडीपी बाल विकास के 500 क्वेश्चंस मैराथन वीडियो करने वाले हैं, जो एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, सिलेक्शन की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। बाकी सभी क्लासेस चल रही हैं, जिसका आई बटन पे यहाँ पे ऑलरेडी लिंक दे दिया गया है। ये 500 प्रश्न आपके पेडागॉजी के साथ साथ जो शिक्षा मनोविज्ञान के है, शिक्षा शास्त्र है, और आपको पता है कि 150 प्रश्नों में से देखा जाए तो लगभग आपके 70 नंबर तक, जो 70 से 75 अंक जो है आपके सीडीपी पेडागॉजी शिक्षा शास्त्र से प्रश्न पूछे जाते हैं, मनोविज्ञान साइकोलॉजी से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो ये टॉपिक पूरा कवर किया गया है इन 500 प्रश्नों पर। चलिए देर न करते हुए डायरेक्टली क्वेश्चन टू आंसर करेंगे। पहला जो प्रश्न यहाँ पे दिया गया है कि रॉबर्ट गेने कहाँ के मनोवैज्ञानिक थे, तो रॉबर्ट गेने एक अमेरिका के वैज्ञानिक थे, ये भी आपको लोगों को नोट कर लेना। दूसरा प्रश्न यहाँ पे पूछा जा रहा है कि रॉबर्ट गेने ने बालकों के विकास को ध्यान में रखते हुए अधिगम की प्रक्रिया को कितने भागों में बांटा है, तो रॉबर्ट गेने ने अधिगम की प्रक्रिया को 8 भागों में बांटा है, जिसका क्रम आप लोगों की स्क्रीन पर है। संकेत अधिगम, उद्दीपक अधिगम अभिक्रिया जिसे हम एसआर अधिगम भी कहते हैं, श्रृंखला अधिगम, शाब्दिक अधिगम, बहु वेदन अधिगम हो गया, बहु विवेदन के बाद प्रत्येक प्रत्यय अधिगम हो गया, इसके बाद आपका हो जाता है सिद्धांत अधिगम हो जाता है, इसके बाद आपको हो जाता है समस्या समाधान अधिगम हो जाता है। इसके बाद आपका अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न यहाँ पे दिया गया है कि रॉबर्ट गेने के अनुसार अधिगम का सबसे निम्नतर स्तर कौन सा होता है, वह होता है संकेत अधिगम। अगला प्रश्न दिया गया है रॉबर्ट गेने के श्रेणीक्रम सिद्धांत के अनुसार अधिगम का सबसे उच्चतम स्तर कौन सा होता है, तो समस्या समाधान अधिगम होता है। अगला प्रश्न है रॉबर्ट गेने के अनुसार बालक का अधिगम कब पूरा हो जाता है, तो बालक का अधिगम 12 वर्ष के उपरांत जब वह अपनी समस्याओं का समाधान करने लगता है तो वह उसका अधिगम पूरा हो जाता है। अगला प्रश्न है शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत किसने दिया, सभी लोग जानते हैं। शास्त्रीय अनुबंधन के सिद्धांत की अगर बात करते हैं तो ईपी पावलोव की बात करते हैं। कभी-कभी आपके ऑप्शंस पे दिक्कत भी हो जाती है। पावलोव किस संप्रदाय के समर्थक थे, तो ईपी पावलोव सभी लोग जानते हैं किस संप्रदाय के समर्थक थे, सभी लोग बताइए। तो व्यवहारवादी संप्रदाय के समर्थक थे। डमरू पर बंदर का नाचना किस सिद्धांत पर कार्य करता है, शास्त्रीय अनुबंधन के सिद्धांत पर कार्य करता है। अगला प्रश्न है खेल में बिजूका खड़ा करना एवं उसे देखकर पक्षियों को भगाना जो है किस सिद्धांत पर कार्य करता है, शास्त्रीय अनुबंधन के सिद्धांत पर कार्य करता है। सुल्तान नाम के चिंपाजी पर किसने प्रयोग किया, सुल्तान नामक चिंपाजी पर कोहलर ने प्रयोग किया था। अगला, गर्भवती महिला में कितने वजन की वृद्धि हो जाती है, तो गर्भवती महिला में 10 से 12 किलो की वजन की वृद्धि हो जाती है।
अगला, मनुष्य की प्रजाति का नाम क्या है? तो मनुष्य की प्रजाति का नाम होमोसेपियंस है। अगला प्रश्न है, पिंड अवस्था का समय कौन सा होता है? दो सप्ताह से आठ सप्ताह तक पिंड का अवस्था कहा जाता है। और डिम्ब अवस्था का समय चौदह दिन तक होता है। डिम्ब अवस्था का समय चौदह दिन चौदह दिन तक होता है। अगला, जन्म के समय बालक का औसत वजन कितना होता है? तो दो किलो सात सौ ग्राम के आसपास होता है। जन्म के समय बालक का वजन कितना होता है? तो सात पाउंड जो माना गया है औसतन। अगला प्रश्न है, शिक्षा मनोविज्ञान की उत्पत्ति कब हुई? तो उन्नीस सौ ईस्वी में शिक्षा मनोविज्ञान की उत्पत्ति मानी जाती है। मनोविज्ञान को एक विषय के रूप में निश्चित आधार देने का श्रेय जाता है, किसको जाता है? विलियम जेम्स को जाता है। मनोविज्ञान शब्द का प्रयोग करने वाला प्रथम व्यक्ति कौन है? रोडोल्फ है। जी हाँ, रोडोल्फ जो है मनोविज्ञान शब्द का प्रयोग करने वाला प्रथम व्यक्ति है। प्राचीन काल में मनोविज्ञान का क्या अर्थ था? आत्मा का विज्ञान था। और आज के समय में मनोविज्ञान का अर्थ क्या है, सभी लोग बताइए। सत्रहवीं शताब्दी में मनोविज्ञान को क्या कहा जाता था? मन या मस्तिष्क का विज्ञान। जी हाँ, सत्रहवीं शताब्दी में मनोविज्ञान को मन या मस्तिष्क का विज्ञान कहा जाता था। मनोविज्ञान को मन या मस्तिष्क का विज्ञान किसने कहा? पोम्पोनाजी ने कहा था। अठारहवीं शताब्दी में मनोविज्ञान को क्या कहा जाता था? चेतना का विज्ञान अठारहवीं शताब्दी में मनोविज्ञान को कहा जाता था। अगला, बीसवीं शताब्दी में मनोविज्ञान को क्या कहा जाता है? तो व्यवहार का विज्ञान। जी हाँ, जो अभी वर्तमान में है, बीसवीं शताब्दी चल रही, मनोविज्ञान को व्यवहार का विज्ञान कहा जाता है। व्यवहार का विज्ञान यह कथन किसका है? तो व्यवहार का विज्ञान यह कथन वाटसन का है। सभी लोग जानते हैं व्यवहारवाद का संबंध वाटसन का है, क्योंकि व्यवहारवाद के जनक जे बी वाटसन कहलाते हैं। शिक्षा का अधिकार अधिनियम कब बना? आर टी एक्ट 2009 सभी लोग जानते हैं, राइट टू एजुकेशन पॉलिसी। शिक्षा मनोविज्ञान की पहली पुस्तक लिखी, तो शिक्षा मनोविज्ञान की पहली पुस्तक थॉर्नडाइक ने 1903 में लिखी थी। शिक्षा का अधिनियम कब लागू हुआ? तो एक अप्रैल 2010 को लागू हुआ था। शिक्षा का अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा का अधिनियम कब लागू हुआ? चार अगस्त 2009 को लागू हुआ। एक कक्षा में शिक्षक एवं छात्र का अनुपात कितना होना चाहिए? एक अनुपात चालीस, यानी एक चालीस छात्रों पर एक शिक्षक होना चाहिए। मनुष्य की संरचना कितने गुणसूत्रों से हुई है? तो तेईस गुणसूत्रों से हुई है, और तेईस ही गुणसूत्र आप जोड़े कहलाते हैं, सभी लोग जानते हैं। अगला, लिंग का निर्धारण कौन सा जोड़ा करता है? तो तेईसवां जोड़ा जो है वो होता है लिंग का निर्धारण कहता है कि फीमेल या मेल की बात करते हैं।
डिम्ब अवस्था कितने दिन तक की होती है? तो डिम्ब अवस्था चौदह दिन तक की होती है, हम ऑलरेडी आपको बता चुके हैं। पिंड अवस्था का समय कितना होता है? तो पिंड अवस्था का समय चौदह दिन दो महीने तक होता है। अगला, गर्भवती महिला का वजन कितना बढ़ जाता है? तो गर्भवती महिला का वजन दस किलोग्राम से बारह किलोग्राम तक बढ़ जाता है। हम आपको पहले ही बता चुके हैं, दस किलोग्राम के आसपास बढ़ जाता है। मनुष्य किस प्रजाति पे आता है? तो मनुष्य होमोसेपियंस प्रजाति पर आता है, ये भी हम आपको ऑलरेडी बता चुके हैं। जन्म के समय बालक का वजन कितना हो जाता है? दो किलो सात सौ ग्राम से सात से लेके साढ़े सात पाउंड तक हो जाता है, ये भी हम आपको बता चुके हैं। अगला, शिक्षा मनोविज्ञान की उत्पत्ति है, ये भी हम बात बता चुके हैं, उन्नीस सौ ईस्वी से मानी जाती है। अगला जो प्रश्न है, मनोविज्ञान को एक विषय के रूप में निश्चित आधार देने का श्रेय किसको जाता है? विलियम जेम्स को जाता है। विलियम जेम्स कहाँ के वैज्ञानिक थे? अमेरिका के थे। अगला है, अमेरिका के मनोवैज्ञानिक के जनक किसे कहा जाता है? तो विलियम जेम्स को कहा जाता है। दोनों तरह से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। छोटे मोटे चौड़े एवं गोल व्यक्ति क्रेस्मर द्वारा किए गए व्यक्तित्व वर्गीकरण के किस श्रेणी में आते हैं? तो ये आपके पिकनिक्स की श्रेणी पर आते हैं। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है कि व्यक्तित्व मनोविज्ञान के सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? आपके एडलर कहलाते हैं। अगला प्रश्न है, किस सिद्धांत ने सामाजिक अधिगम सिद्धांत का प्रतिपादन किया था? तो सभी लोग जानते हैं बंडूरा और वाल्टर्स ने किया था। अगला प्रश्न स्क्रीन पर दिया गया है। अगला प्रश्न यहाँ पे दिया गया है कि कर्ट लेविन के अनुसार समूह में जो परिवर्तन होता है उसे क्या कहा जाता है? गतिशीलता कहा जाता है। अगला प्रश्न है, सोलह पी एफ का प्रयोग किसके मापन हेतु किया जाता है? तो सोलह पी एफ का प्रयोग जो है व्यक्तित्व मापन हेतु किया जाता है। अगला प्रश्न है, पालाव ने सीखने के अनुबंध प्रक्रिया का सिद्धांत प्रतिपादन किस प्रयोग पर किया? तो ईपी पालाव ने किस पर किया था? सभी लोग जानते हैं। हम बात करेंगे, सभी लोग बताइए पालाव ने किस पर प्रयोग किया? चूहे की बात करते हैं। अगला जो प्रश्न है, किस अवस्था में बच्चे अपने संवेग समूह के सक्रिय सदस्य हो जाते हैं? तो हम बात कर रहे हैं किशोरावस्था की बात कर रहे हैं। के किया था तो आप सभी लोग जानते हैं कि पालाव ने जिस पर प्रयोग किया, ईपी पालाव की अगर बात करते हैं, पालाव ने कुत्ते पर प्रयोग किया था। चूहे पर किसने प्रयोग किया था? चूहे पर स्किनर ने या स्किनर मनोवैज्ञानिक ने चूहे पर प्रयोग किया था। ठीक है। अगला प्रश्न है, किस अवस्था में बच्चे अपने संवेग समूह के सक्रिय सदस्य बन जाते हैं? वह कहलाती है किशोरावस्था। बारह से लेकर अठारह वर्ष तक की अवस्था कहलाती है। कई बार पूछा गया प्रश्न है, रिपीटेड प्रश्न है। बच्चे दुनिया के बारे में अपनी समझ का सृजन करते हैं, इसका श्रेय किस विद्वान को जाता है? जीन पियाजे जी को जाता है।
अगला प्रश्न है जो स्क्रीन पर आपके दिया गया है ऑलरेडी, सभी यहाँ पे ज्वाइन कीजिए। प्रत्येक प्रश्न इंपॉर्टेंट है क्योंकि सिलेक्शन यहाँ पर सर्वोपरि है। बच्चे दुनिया के बारे में अपनी समझ का सृजन करते हैं, इसका श्रेय किस विद्वान को जाता है? जीन पियाजे जी को जाता है। अगला, वाइगोत्स्की बच्चों के सीखने में निम्नलिखित में से किस कारक की महत्वपूर्ण भूमिका पर बल देते हैं? वह आपके सामाजिक कारक पर महत्वपूर्ण भूमिका पर बल देते हैं। शिक्षक का बर्ताव कैसा होना चाहिए? तो शिक्षक का बर्ताव एक आदर्शवादी के व्यवहार के रूप में होना चाहिए। अगला प्रश्न है, बालक के व्यक्तित्व के सर्वांगीण विकास के लिए यह आवश्यक है कि उसके खाली स्थान जानकारी शिक्षक को, तो उसके व्यवहार की जानकारी जो है शिक्षक को होना चाहिए। अगला प्रश्न है, बच्चे फिल्मों में दिखाए गए हिंसात्मक व्यवहार को सीख सकते हैं, यह निष्कर्ष किस मनोवैज्ञानिक द्वारा दिए गए कार्य पर आधारित हो सकता है? अल्बर्ट बंडूरा के द्वारा दिए गए निष्कर्ष के द्वारा जो है आधारित हो सकता है। अगला प्रश्न है, समाजीकरण का अर्थ क्या है? तो समाजीकरण का अर्थ होता है समाज में समायोजित होना। अगला है, सबसे अधिक गहन और जटिल समाजीकरण कौन सी अवस्था में होता है? वह होता है किशोरावस्था के दौरान होता है। किशोरावस्था की ये सभी लोग जानते हैं, बारह से लेकर अठारह वर्ष तक की अवस्था कहलाती है। अपनी कक्षा के बच्चों में समाजीकरण की प्रक्रिया को तेज करने के लिए शिक्षक को अपना कैसा बर्ताव रखना चाहिए? स्नेह और सहानुभूतिपूर्ण बर्ताव व्यवहार रखना चाहिए। समाजीकरण की प्रक्रिया में अनुकरण को उपयोगी तथा विकासात्मक बनाने के लिए आवश्यक तत्व कौन सा होता है? परिवार एवं पड़ोस होता है। इसके बाद अगला प्रश्न है, मानसिक विकास की औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था की मुख्य विशेषता कौन सी कहलाती है? अमूर्त चिंतन कहलाता है। क्योंकि सभी लोग जानते हैं जीन पियाजे की चौथी अवस्था औपचारिक या अमूर्त अवस्था कहलाती है। ठीक है, तो अगर आप डेली क्लास अटेंड करते हैं तो सारे प्रश्न आपके इजीली हो जाते हैं। अगला, कोहलबर्ग के अनुसार सही और गलत प्रश्न के बारे में निर्णय लेने में शामिल चिंतन प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? नैतिक तर्कणा कहा जाता है। अगला, जीन पियाजे जी के अनुसार संज्ञानात्मक विकास के किस चरण पर बच्चा जो है स्थायित्व को प्रदर्शित करता है? वह मूल संक्रियात्मक अवस्था की बात करते हैं और वस्तु के स्थायित्व प्राप्त कर लेता है। यह कहलाती है आपके सात से लेके ग्यारह वर्ष तक की अवस्था कहलाती है। जीन पियाजे जी की तृतीय अवस्था कहलाती है। वह स्तर जिसमें बच्चा किसी वस्तु एवं घटना के बारे में तार्किक रूप से सोचना शुरू करता है उसे क्या कहा जाता है? पूर्व संक्रियात्मक अवस्था कहा जाता है, जिसकी एज दो से लेकर सात वर्ष तक की अवस्था की एज कहलाती है। अगला प्रश्न है, संवेदी गत्यात्मक अवस्था को और किस नाम से जाना जाता है? तो इंद्रिय जनित ज्ञान की अवस्था के नाम से जाना जाता है। जन्म से लेकर दो वर्ष तक की अवस्था कहलाती है। जीन पियाजे जी की प्रथम अवस्था कहलाती है।
अधिगम अंतरण से क्या तात्पर्य होता है? तो किसी पूर्व ज्ञान के आधार पर नए ज्ञान को सीखना ही अधिगम अंतरण कहलाता है। फॉर एग्जाम्पल, साइकिल चलाने वाला व्यक्ति स्कूटर चलाना जल्दी सीख जाता है क्योंकि वह बैलेंस के बारे में अच्छे तरीके से जान लेता है। अधिगम अंतरण कितने प्रकार के होते हैं? तो अधिगम अंतरण तीन प्रकार के होते हैं। एक धनात्मक अंतरण, शून्य अंतरण, ऋणात्मक अंतरण होता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न पूछा जा रहा है, धनात्मक अंतरण कितने प्रकार के होते हैं? तो धनात्मक अंतरण भी तीन प्रकार के होते हैं, क्षैतिज समांतर, ऊर्ध्व या लंबवत, या होता है द्विपार्श्विक। तो ये तीनों धनात्मक अंतरण के प्रकार हैं। गणित संबंधी विकार को क्या कहा जाता है? गणित संबंधी विकार को डिस्कैलकुलिया कहा जाता है। पढ़ने संबंधी विकार को क्या कहा जाता है? डिसलेक्सिया कहा जाता है। और लिखने संबंधी विकार को क्या कहा जाता है? डिस्ग्राफिया कहा जाता है। और लिखना, पढ़ना, बोलने संबंधी विकार को डिस्प्रेक्सिया कहा जाता है। ये चारों जो विकार हैं, जो अक्षमताएं हैं, अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। अवधान संबंधी विकार को क्या कहा जाता है? अवधान संबंधी विकार को एडीएचडी कहा जाता है। विशिष्ट बालक कौन से होते हैं? वे बालक जो समान बालकों से हटकर होते हैं, उन्हें एक नया शब्द दिया जाता है, विभिन्न योग्यता रखने वाले बालक। अगला प्रश्न है, लिखावट से संबंधी लिखने की योग्यता में जो है कमी किसका एक लक्षण होता है? तो यह डिस्ग्राफिया का एक प्रमुख लक्षण होता है। अगला प्रश्न है, शब्दों में अक्षरे के क्रम को पढ़ने में कठिनाई का अनुभव करना, अक्सर चाक्षुष स्मृति का ह्रास करना किससे संबंधित है? डिसलेक्सिया से संबंधित हो जाता है। भाषा अवबोध से संबंध विकार कौन सा होता है? भाषाघात होता है। शारीरिक रूप से अक्षम बच्चों के समानता क्या होता है? तो शारीरिक रूप से जो अक्षम बच्चे होते हैं उनमें समानता डिस्ग्राफिया होता है। डिसलेक्सिया मुख्य रूप से किसकी समस्या से संबंधित है? तो डिसलेक्सिया मुख्य रूप से पढ़ने, रीडिंग करने की संबंधित समस्या है। डिस्थीमिया क्या होती है? तो गंभीर तनाव की अवस्था को डिस्थीमिया कहा जाता है। गणित को समझने की अशक्तता का क्या कहा जाता है? डिस्कैलकुलिया। अगला, डिस्ग्राफिया का मुख्य रूप किसकी समस्या है? तो डिस्ग्राफिया मुख्य रूप से लिखने से संबंधित समस्या है। डिसलेक्सिया किससे संबंधित है? तो पठन विकार से संबंधित आपकी डिसलेक्सिया हो जाती है। निम्नलिखित में से मौखिक रूप से सीखने की अशक्तता कौन सी होती है? वह कहलाती है अफेजिया। जी हाँ, मौखिक रूप से अगर सीखने में आप अशक्त हैं तो वह जो विकार है, अक्षमता है, अफेजिया कहलाती है। अगला है, मनोविज्ञान शब्द का प्रयोग करने वाला पहला व्यक्ति कौन था? रुडोल्फ गोयकल था। कब किया गया था? 1590 में किया गया था। अगला है, सामाजिक अंतःक्रिया किसे कहते हैं? तो दो या दो से अधिक व्यक्तियों के मध्य होने वाले परस्पर संबंध क्रियाएं सामाजिक अंतःक्रियाएं कहलाती हैं, जैसे सहयोग, सहानुभूति, त्याग और बलिदान की बात करते हैं।
अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या पूछा जा रहा है। अगला प्रश्न है, प्राचीन काल में मनोविज्ञान का अर्थ क्या था? तो प्राचीन काल में मनोविज्ञान का अर्थ आत्मा का विज्ञान था। मनोविज्ञान को आत्मा का विज्ञान किसने कहा? तो मनोविज्ञान को आत्मा का विज्ञान आपके अरस्तु ने कहा था। सत्रहवीं शताब्दी में मनोविज्ञान को क्या कहा जाता था और किसने कहा? तो सत्रहवीं शताब्दी को मन या मस्तिष्क का विज्ञान पोम्पोनाजी के द्वारा कहा गया। अठारहवीं शताब्दी में मनोविज्ञान को क्या कहा जाता था? तो अठारहवीं शताब्दी में मनोविज्ञान को चेतना का विज्ञान या विलियम जेम्स या वुंट ने कहा था। बीसवीं शताब्दी में मनोविज्ञान को क्या कहा जाता है? व्यवहार का विज्ञान किसने कहा? वाटसन ने कहा था। अगला प्रश्न है, शिक्षा मनोविज्ञान की पहली पुस्तक किसने और कब लिखी? थॉर्नडाइक ने 1903 में लिखी थी। यह भी प्रश्न हम कर चुके हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। शिक्षा का अधिकार अधिनियम कब बना? सभी लोग जानते हैं शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में बना। शिक्षा का अधिकार अधिनियम कब लागू हुआ? तो 1 अप्रैल 2010 को जो है लागू हुआ था। अगला प्रश्न है, जीन पियाजे जी के अनुसार संज्ञानात्मक विकास के किस चरण पर बच्चा वस्तु स्थायित्व को प्राप्त कर लेता है? वह कहलाती है पूर्व संक्रियात्मक चरण, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। कोहलबर्ग के अनुसार शिक्षक बच्चों में नैतिक मूल्यों का विकास कर सकता है, नैतिक मुद्दों पर आधारित चर्चाओं में उन्हें शामिल करके कर सकता है। अगला, जीन पियाजे जी के अधिगम के संज्ञानात्मक सिद्धांत के अनुसार वह प्रक्रिया जिसके द्वारा संज्ञानात्मक संरचना को संशोधित किया जाता है क्या कहलाती है? समावेशन कहलाती है। विकास कौन सी अवस्था से शुरू होता है? तो विकास प्रसव पूर्व अवस्था से ही शुरू हो जाता है। सबसे अधिक गहन और जटिल समाजीकरण कौन सी अवस्था में होता है? वह होता है किशोरावस्था के दौरान होता है। अगला, जीन पियाजे जी के अधिगम के संज्ञानात्मक सिद्धांत के अनुसार वह प्रक्रिया जिसके द्वारा संज्ञानात्मक संरचना को संशोधित किया जाता है वह कहलाता है समावेशन। अगला, विकास की कौन सी अवस्था शुरू होता है? तो विकास प्रसव पूर्व अवस्था से ही शुरू हो जाता है। सबसे अधिक गहन और जटिल समाजीकरण की अवस्था जो कहलाती है वह किशोरावस्था के दौरान ही होता है। खेल शिक्षण विधि के प्रतिपादक कौन है? तो फ्रोबेल जो है खेल शिक्षण विधि के प्रतिपादक माने जाते हैं। जीन पियाजे जी की कौन सी अवस्था का संबंध अमूर्त एवं तार्किक चिंतन से है? वह अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था। बाल मनोविज्ञान को केंद्र बिंदु कौन होता है? तो बाल मनोविज्ञान का केंद्र बिंदु बालक होता है। बच्चों के विकास से संबंधित निर्माण एवं खोज का सिद्धांत किसने दिया? जीन पियाजे जी ने दिया था। और जीन पियाजे जी एक ऐसे मनोवैज्ञानिक हैं जिन्होंने अपने बच्चे पर ही प्रयोग किया था। जीन पियाजे के अनुसार कितने वर्ष के आयु तक के बच्चों में संज्ञानात्मक परिपक्वता का अभाव पाया जाता है? छह वर्ष तक की आयु में बच्चे में जो है संज्ञानात्मक परिपक्वता का अभाव या कह सकते हैं कमी पाई जाती है।
अगला, क्षेत्र के सिद्धांत का जनक किसे कहा जाता है? तो क्षेत्र के सिद्धांत का जनक कर्ट लेविन को कहा जाता है। कर्ट लेविन किस विचारधारा से प्रभावित है? तो कर्ट लेविन गेस्टाल्टवादी विचारधारा से प्रभावित है। कर्ट लेविन किस विचारधारा के समर्थक है? तो कर्ट लेविन संज्ञानवादी विचारधारा के समर्थक है। कर्ट लेविन के क्षेत्र सिद्धांत का अर्थ क्या होता है? जीवन के विभिन्न क्षेत्रों से होता है। अधिगम का श्रेणीक्रम सिद्धांत किसने दिया? तो अधिगम का श्रेणीक्रम सिद्धांत रॉबर्ट गेने ने दिया था। रॉबर्ट गेने किस विचारधारा के समर्थक थे? तो रॉबर्ट गेने भी संज्ञानवादी विचारधारा के समर्थक थे। रॉबर्ट गेने के अनुसार अधिगम का सबसे निम्नतम स्तर कहलाता है संकेत अधिगम। रॉबर्ट गेने के अनुसार अधिगम का सबसे उच्चतम स्तर कहलाता है समस्या समाधान अधिगम। सुल्तान नाम के चिंपाजी पर किस वैज्ञानिक ने प्रयोग किया था? तो सुल्तान नामक चिंपाजी बंदर पर कोहलर ने प्रयोग किया था। आइए बात कर लेते हैं आपके अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है, चूहे पर किस वैज्ञानिक ने प्रयोग किया था? तो चूहे पर स्किनर मनोवैज्ञानिक ने प्रयोग किया था। साथ ही साथ बुद्धि का प्रतिदर्श नमूना या सैंपल सिद्धांत किसने दिया? तो थॉमसन ने दिया था। बुद्धि को मापने के लिए मानसिक आयु संप्रत्यय किस विद्वान ने दिया था? तो अल्फ्रेड बिने ने 1905 में दिया था। मानसिक आयु क्या होती है? तो किसी व्यक्ति द्वारा अपनी उम्र से ज़्यादा कार्य करना, कम कार्य करना ही मानसिक आयु कहलाती है। अल्फ्रेड बिने ने बुद्धि के कितने भागों में बांटा? तो अल्फ्रेड बिने ने बुद्धि को तीन वर्गों, तीन भागों में बांटा है। पहली है मंद बुद्धि, दूसरी कुशाग्र बुद्धि, तीसरी औसत बुद्धि कहलाती है। स्टर्न ने बुद्धिलब्ध आईक्यू को कब मापा और इसका सूत्र कब दिया? तो स्टर्न ने 1912 में बुद्धिलब्ध को मापा और एक नया सूत्र खोजा, और वह सूत्र है बुद्धिलब्ध आईक्यू बराबर मानसिक आयु बटे वास्तविक आयु। भाटिया परीक्षण किससे संबंधित है? भाटिया परीक्षण जो संबंधित है आपके बुद्धि के नापने से संबंधित हो जाता है। अगला प्रश्न है, वेस्लर परीक्षण का संबंध किससे है? तो बुद्धि के नापने से संबंधित वेस्लर परीक्षण का संबंध है। स्टर्न के सूत्र में संशोधन किसने किया? तो टर्मन ने स्टर्न के सूत्र में संशोधन किया था। बुद्धि के मापने के लिए पहली मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला कहाँ बनाई गई? तो जर्मनी में अठारह सौ उन्यासी में बनाई गई थी। बुद्धि का विचलन, बुद्धि का सिद्धांत किसने दिया? तो बुद्धि का विचलन और बुद्धि का सिद्धांत वेस्लर महोदय ने 1960 में दिया। प्रतिस्थापन का सिद्धांत किस वैज्ञानिक ने दिया? तो प्रतिस्थापन का सिद्धांत गुथरी वैज्ञानिक ने दिया था, यह भी नोट कर लेना है।
स्व सिद्धांत किसने दिया? तो कार्ल रोजर ने स्व सिद्धांत दिया था। आवश्यकता का पद सोपान सिद्धांत किसने दिया? तो अब्राहम मैस्लो ने दिया था। अधिगम का अर्थ क्या होता है? तो अधिगम का अर्थ होता है सीखना। अधिगम से क्या तात्पर्य है? तो मानव व्यवहार में होने वाला स्थायी परिवर्तन ही अधिगम कहलाता है। अधिगम कब पूर्ण होता है? तो मानव व्यवहार में स्थायी परिवर्तन जब हो जाता है तो अधिगम पूर्ण हो जाता है। अगला प्रश्न, संज्ञान किसे कहते हैं? किसी ज्ञान को ग्रहण करना ही क्या कहलाता है? संज्ञान कहलाता है। व्यवहारवादी मनोविज्ञान के जनक कौन कहलाते हैं? तो वाटसन कहलाते हैं। मनोविज्ञान के जनक कौन है? तो सिगमंड फ्रायड मनोविज्ञान के जनक कहलाते हैं। मनोविश्लेषणात्मक मनोविज्ञान के जनक कौन है? आपके सिगमंड फ्रायड है। साथ ही साथ शिक्षा का निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा अधिकार अधिनियम के तहत कितने वर्ष के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा दी जाती है? तो छः से लेकर चौदह वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा दी जाती है। शिक्षा के मौलिक अधिकार संविधान के किस अनुच्छेद से लिए गए? तो अनुच्छेद इक्कीस ए, इसे 2002 में छियासवें संविधान संशोधन में से जोड़ा गया था। सीबीएसई कब बना? उन्नीस सौ उनतीस में सीबीएसई बना था। एक कक्षा में शिक्षक और छात्र का अनुपात कैसा होना चाहिए? तो एक अनुपात है चालीस, एक शिक्षक पर चालीस छात्र या छात्राओं की बात करेंगे। संज्ञान किसे कहते हैं? किसी ज्ञान को ग्रहण करना ही संज्ञान कहलाता है। व्यवहारवादी मनोविज्ञान के जनक सभी लोग जानते हैं, वाटसन की बात करते हैं। मनोविज्ञान के जनक की अगर बात करते हैं, सभी लोग बताइए, सिगमंड फ्रायड के साथ साथ मनोविश्लेषण मनोविज्ञान के जनक सिगमंड फ्रायड की बात करते हैं। शिक्षा का निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा अधिनियम के तहत कितने वर्ष के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा दी जाती है? छः से लेकर चौदह वर्ष तक के बच्चों की बात करते हैं। अगला जो प्रश्न है, शिक्षकों के लिए रिफ्रेशर कोर्स का आयोजन कौन करता है? तो सीबीएसई बोर्ड करती है। शिक्षा मनोविज्ञान का उद्देश्य क्या होता है? बालकों का सर्वांगीण विकास होता है। अज्ञात से ज्ञात की ओर किस विधि में पढ़ते हैं? तो विश्लेषण विधि में अज्ञात से ज्ञात की ओर पढ़ा जाता है। और ज्ञात से अज्ञात की ओर किस विधि में पढ़ते हैं? तो आपके संश्लेषण विधि में पढ़ते हैं। विश्लेषण की ठीक विपरीत संश्लेषण कहलाती है। समान से विशिष्ट की ओर कौन सी विधि होती है? तो समान से विशिष्ट की ओर आपकी आगमन विधि होती है। और आगमन विधि का जो सूत्र होता है वह उदाहरण से नियम की ओर होता है।
और इसके ठीक विपरीत होता है निगमन विधि, जिसका होता है नियम टू रूल्स टू एग्जाम्पल्स आपका इसका सूत्र होता है। अगले बात करेंगे विशिष्ट से सामान्य की कौन सी विधि होती है, हम बता ही चुके हैं, निगमन विधि की बात करेंगे। पियाजे जी ने बुद्धि को किसके प्रति संयोजन योग्यता के रूप में परिभाषित किया? तो भौतिक एवं सामाजिक पर्यावरण को परिभाषित किया। अगला प्रश्न दिया गया है, किस विद्वान ने नैतिक वृत्ति की आवश्यकताओं की अवधारणा प्रस्तुत की? तो कोहलबर्ग ने प्रस्तुत की थी। अगला प्रश्न है, जीन पियाजे जी के अनुसार कोई बच्चा किस अवस्था में अपने परिवेश परिवेश की वस्तुओं को पहचानने एवं उनमें विभेद करने लगता है, वह कहलाती पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। दो से लेकर सात वर्ष तक की अवस्था कहलाती है, जीन पियाजे जी की द्वितीय अवस्था कहलाती है। वाइगोत्स्की के अनुसार बच्चे अपने साथी समूह के सक्रिय सदस्य कब बन जाते हैं? किशोरावस्था में बन जाते हैं। फ्रायड के अनुसार किसी बच्चे में समाजीकरण की प्रक्रिया हेतु सर्वोत्तम आयु क्या होती है? पाँच वर्ष होती है। बालकों के नैतिक विकास को समझने के लिए जीन पियाजे जी ने कौन सी विधि अपनाया? तो वह कहलाती साक्षात्कार विधि। बच्चे दुनिया के बारे में अपनी समझ का सृजन करते हैं, यह किस विद्वान का कथन है? तो जीन पियाजे जी का कथन है। यह कथन किसका है कि ज्ञानात्मक विकास जो है नकल पर आधारित न होकर खोज पर आधारित होता है, ये जीन पियाजे जी का कहना है। सामाजिक अधिगम का सिद्धांत किसने विकसित किया? तो सामाजिक अधिगम का सिद्धांत बंडूरा ने विकसित किया। वाइगोत्स्की के अनुसार किसी बालक के विकास में सबसे महत्वपूर्ण योगदान किसका होता है? समाज का होता है। अगला, बुद्धि के परिणामों के आधार पर सामान्य संभावना वक्र किसने प्रस्तुत किया? टर्मन ने प्रस्तुत किया। बाल केंद्रित शिक्षा क्या होती है? तो बाल केंद्रित शिक्षा जो होती है वह बाल केंद्रित शिक्षा वह शिक्षा होती है जिसमें शिक्षा का केंद्र बिंदु बालक होता है और इसी शिक्षा में बालकों की रुचि, क्षमताओं, प्रवृत्तियों को ध्यान में रखकर प्रदान की जाती है, बाल केंद्रित शिक्षा कहलाती है। प्रगतिशील शिक्षा के जनक कौन कहलाते हैं? तो जॉन डीवी जो है प्रगतिशील शिक्षा के जनक कहलाते हैं। प्रोजेक्ट विधि के जनक कौन है? तो प्रोजेक्ट विधि के जनक सभी लोग जानते हैं किलपैट्रिक और जॉन डीवी। अगला, प्रगतिशील शिक्षा किस पर अधिक बल देती है? तो प्रगतिशील शिक्षा प्रोजेक्ट विधि को को पढ़ाने पर सबसे अधिक बल देती है। बालकों के नैतिक विकास के जनक कौन? तो कोहलबर्ग की बात करते हैं। जब भी नैतिक विकास का जिक्र होता है, नैतिकता का जिक्र होता है। नैतिकता का अर्थ क्या होता है? बालक में नैतिक गुणों का विकास करना ही नैतिकता है। झूठ न बोलना, बड़ों का आदर करना, दूसरों की आज्ञा का पालन करना, दूसरों की सहायता करना, मिलजुल कर रहना, यही सारी नैतिकता के अर्थ होते हैं।
अगला दिया गया है प्रश्न, क्या दिया गया है? कोहलबर्ग ने नैतिक विकास को कितने चरणों में बांटा है? तो कोहलबर्ग ने नैतिक विकास को तीन चरणों में बांटा है। पहला होता है पूर्ण रूढ़िगत नैतिक स्तर, चार से लेकर दस वर्ष तक की अवस्था। दूसरी अवस्था है रूढ़िगत नैतिक स्तर, जो कि दस से लेकर तेरह वर्ष तक की अवस्था है। तीसरी होती उत्तर रूढ़िगत नैतिक स्तर, जो तेरह से लेकर अधिक वर्षों तक आपका होता है। समीपस्थो विकास का सिद्धांत जेड पी डी का सिद्धांत किसने दिया? तो वाइगोत्स्की ने जेड पी डी या समीपस्थ विकास का सिद्धांत दिया। साथ साथ वाइगोत्स्की कहाँ के निवासी थे? तो वाइगोत्स्की एक रूसी मनोवैज्ञानिक थे। अंधों की लिपि के जनक कौन कहलाते हैं? तो अंधों की लिपि के जनक लुई ब्रेल कहलाते हैं। एल के जी व यू के जी पद्धति के जनक कौन है? तो फ्रोबेल है। जी हाँ, एल के जी यू के जी पद्धति के जनक कौन है? फ्रोबेल है। नर्सरी पद्धति के जनक कौन है? नर्सरी पद्धति के जनक मारिया मॉन्टेसरी है। भूल एवं प्रयत्न का सिद्धांत किसने दिया? तो भूल एवं प्रयत्न का सिद्धांत थॉर्नडाइक मनोवैज्ञानिक ने दिया। थॉर्नडाइक ने किस पर प्रयोग किया? सभी लोग जानते हैं थॉर्नडाइक ने बिल्ली पर प्रयोग किया था। इसके साथ साथ आप लोग ये भी जानते हैं थॉर्नडाइक के महत्वपूर्ण आपके सिद्धांत हैं और इनसे संबंधित अक्सर एग्जाम में जो है पूछे जाते हैं। थॉर्नडाइक प्रयत्न एवं भूल का सिद्धांत, संयोजनवाद का सिद्धांत अगर पूछा जाता है, उद्दीपन अनुक्रिया का सिद्धांत, और एक आता है S R theory. S R theory के जन्मदाता थॉर्नडाइक है। अधिगम के बंध के जिन सिद्धांत के जन्मदाता थॉर्नडाइक हैं। साथ साथ संबंधवाद के भी थॉर्नडाइक हैं। प्रशिक्षण अंतरण का सर्वसम अवयव के सिद्धांत थॉर्नडाइक है और बहुखंड या बहुतत्व बुद्धि का सिद्धांत के प्रवर्तक भी आपके थॉर्नडाइक है। अनुकूलित अनुक्रिया या क्लासिकी अनुबंधन सिद्धांत के जनक सभी लोग जानते हैं ई पी पलाव है। पलाव ने किस पर प्रयोग किया? पलाव ने कुत्ते पर प्रयोग किया था। क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत किसने दिया? तो क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत स्किनर ने दिया था। स्किनर ने चूहे पर प्रयोग किया था। जीन पियाजे जी किस विचारधारा के समर्थक थे? तो जीन पियाजे जी एक संज्ञानात्मक विचारधारा के समर्थक थे। जीन पियाजे जी किस देश के निवासी थे? जीन पियाजे जी स्विट्जरलैंड के मनोवैज्ञानिक थे। जीन पियाजे जी ने अपने प्रयोग किस किस पर किए? तो जीन पियाजे जी ने अपने प्रयोग अपनी दो पुत्री व एक पुत्र पर किया था। वह कौन सा मनोवैज्ञानिक है जो पहले जीव विज्ञान के प्रोफेसर थे, बाद में मनोविज्ञान के प्रोफेसर बने? वह कहलाते जीन पियाजे जी। वाइगोत्स्की ने बालकों के विकास के लिए कौन सा सिद्धांत दिया? वाइगोत्स्की ने बालकों के लिए संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत दिया। वाइगोत्स्की के संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत किस नाम से जाना जाता है? तो यह सिद्धांत सामाजिक एवं सांस्कृतिक सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है।
अगला संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत कि, कितने विद्वानों ने दिया था? तो संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत जो है तीन विद्वानों ने दिया था। अगला प्रश्न है, संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत जो तीन विद्वान है वो कौन कौन से हैं? वो तीन विद्वान जीन पियाजे जी, ब्रूनर और वाइगोत्स्की मनोवैज्ञानिक। अगला है, वाइगोत्स्की के अनुसार बालकों का संज्ञानात्मक विकास किसके द्वारा संभव है? बालकों का संज्ञानात्मक विकास अधिगम के द्वारा संभव है। अगला प्रश्न है, बालक का समाजीकरण कब प्रारंभ होता है? तो बालक का समाजीकरण शैशवावस्था जन्म से लेकर दो वर्ष तक की अवस्था में प्रारंभ हो जाता है। समाजीकरण में बालक सबसे पहले किसको पहचानता है? तो समाजीकरण में बालक सबसे पहले अपनी माँ को समझाता है। माँ को पहचानने के साथ साथ पहला वर्ण जो बच्चे के मुंह से निकलता है वह माँ ही निकलता है। अगला है, बालक का समाजीकरण कब पूर्ण हो जाता है? तो किशोरावस्था में बालक का जो है समाजीकरण पूरा हो जाता है। बालक के गिरोह की अवस्था कौन सी कहलाती है? तो बालक के गिरोह की अवस्था बालकाल की अवस्था कहलाती है और ये छः से लेकर बारह वर्ष तक की अवस्था बाल अवस्था कहलाती है। बालक में नकारात्मक सोच कौन सी अवस्था में उत्पन्न होती है? बालक में नकारात्मक सोच जो है किशोरावस्था में उत्पन्न होती है। नकारात्मक तब निगेटिव थॉट्स की बात करेंगे। सामाजिक अधिगम का सिद्धांत किसने दिया? तो बंडूरा और वॉल्टर ने सामाजिक अधिगम के सिद्धांत को दिया था। जीन पियाजे जी ने संज्ञानात्मक विकास को ध्यान में रखते हुए बालक की कितनी अवस्थाएं बताई? चार अवस्थाएं बताई। पहली अवस्था संवेदी गामक अवस्था जन्म से लेकर दो वर्ष तक की अवस्था कहलाती है। दो से लेकर सात वर्ष तक पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, सात से लेकर ग्यारह तक मूल संक्रियात्मक अवस्था, ग्यारह से लेकर पंद्रह ग्यारह वर्ष से आगे औपचारिक या अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था कहलाती है। बालक में चिंतन का प्रारंभ किस अवस्था में होता है? तो दो से लेकर सात वर्ष तक में प्रारंभ हो जाता है। साथ साथ जीन पियाजे जी के अनुसार संयोजन की अवस्था कहलाती है, वह कहलाती है संवेदी गत्यात्मक अवस्था कहलाती है। अगला जो प्रश्न है, जीन पियाजे जी के अनुसार विकास की किस अवस्था को मुख्य परिवर्तन बिंदु कहा है? तो ठोस संक्रियात्मक अवस्था को कहा है। अवधान संबंधी विकार संबंधित है एडीएचडी से, ये भी हम प्रश्न ऑलरेडी कर चुके हैं। भोजन ग्रहण संबंधी समस्या को क्या कहा जाता है? बुलिमिया कहा जाता है। अमेरिका में वंचित बालकों के लिए क्या योजना चलाई गई? ब्रांजिल योजना, ब्रांजिंग। कौन सी योजना? एक ब्रांजिंग योजना चलाई गई। गिलफोर्ड ने सृजनशील प्रक्रिया में कितने चरण बताए? तो गिलफोर्ड ने सृजनशील प्रक्रिया में पांच चरण बताए। साथ साथ किशोरावस्था को तूफान की अवस्था किसने कहा है? तो स्टेनले हॉल ने कहा है। और नैतिक विकास का सिद्धांत किसने दिया? तो नैतिक विकास का सिद्धांत कोहलबर्ग ने दिया था, सभी लोग जानते हैं। बाल विकास का उद्देश्य क्या होता है? बालक का सर्वांगीण विकास करना होता है। मूल प्रवृत्ति का सिद्धांत किसने दिया? मूल प्रवृत्ति का सिद्धांत और कोई नहीं, आपके मैकडूगल ने दिया था।
मन की उत्तेजित दशा, क्रोध, खुशी आदि को क्या कहते हैं? तो इनको ही संवेग कहा जाता है। मैकडूगल द्वारा मूल प्रवृत्तियां जो संवेग है चौदह बताए गए। अवस्था का पद सोपान सिद्धांत किसने दिया? तो अब्राहम मैस्लो ने दिया था। बुद्धि का समान व विशेष सिद्धांत किसने दिया? तो बुद्धि का समान व विशेष सिद्धांत स्पीयरमैन ने दिया था। सीखने का सिद्धांत किसने दिया? तो सीखने का सिद्धांत थॉर्नडाइक ने दिया। थॉर्नडाइक ने बिल्ली पर प्रयोग किया था, ऑलरेडी बता चुके हैं। मानव में स्थायी परिवर्तन को क्या कहा जाता है? मानव में स्थायी परिवर्तन को ही अधिगम कहा जाता है। अगला प्रश्न यहाँ पे दिया गया है, क्या प्रश्न पूछा गया है, आइए देख लेते हैं स्क्रीन पर। खेल पद्धति के जनक किसे किसे माना जाता है? खेल पद्धति के जनक किलपैट्रिक को माना जाता है। ह्यूरिस्टिक पद्धति को जनक किसे माना जाता है? ह्यूरिस्टिक पद्धति को जनक प्रोफेसर आर्मस्ट्रांग को माना जाता है। और अगला है प्रोजेक्ट पद्धति के जनक कौन है? तो प्रोजेक्ट पद्धति के जनक जॉन डीवी जी हैं, सभी लोग जानते हैं।